Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. आज हम यस बैंक का जो FPO आया है उसके बारे में आप लोगों के साथ डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। हम आशा करेंगे कि ये जब वीडियो आप लोग पूरा देखोगे तो you will get a clear idea whether to apply to this company और नॉट. और दूसरा ये भी है, आप किस टाइप के इन्वेस्टर हो उसके हिसाब से यहाँ पे आंसर बदलता हुआ भी नजर आ सकता है आप लोगों के लिए। तो ध्यान से जब हम ये वीडियो को कंक्लूड करेंगे तो वो आर्ग्यूमेंट्स ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। I think those arguments will help you a lot, not only applying for Yes Bank FPO और any other future IPOs also और FPOs also जो आएंगे, तो वहां पे आपको आपका एक थॉट प्रोसेस अच्छे से बिल्ड करने के लिए हेल्प करना चाहिए ये पर्टिकुलर वीडियो। तो चार पार्ट में इस वीडियो को डिवाइड करेंगे। पहले पार्ट में बताएंगे कि यस बैंक पैसा रेज क्यों कर रहा है, क्यों इनको ऐसे खराब मार्केट में भी पैसा रेज करने के लिए और वो भी FPO जैसे इंस्ट्रूमेंट्स यूज करने पड़े। दूसरे में FPO के डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करेंगे दूसरे पार्ट में इस वीडियो के। थर्ड पार्ट में करंट फाइनेंशियल सिचुएशन कैसी है, बुक कैसी है, लायबिलिटी फ्रेंचाइज कैसी है कंपनी की, उसके बारे में बात करेंगे। एंड फोर्थ पार्ट में इस पर्टिकुलर वीडियो को कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे विथ our comments also, और ये भी बताऊंगा आपको कि मैं इसमें अप्लाई करूंगा या नहीं करूंगा। बाकी आपका डिसीजन आपके एडवाइजर को पूछ के आप लोगों ने लेना चाहिए दोस्तों। सो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट पार्ट में यस बैंक पैसा रेस क्यों करना चाहता है इसके बारे में हम बात करेंगे। सो थोड़ा सा हिस्ट्री में चलते हैं। यस बैंक के साथ क्या हुआ है ये सबको पता है कि वहां पे कैसे फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज हुई और उन फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज की वजह से एक टाइम ऐसा आ गया था कि ये बैंक डूब जाएगा क्या, ऐसा लग रहा था। But with all the private banks and PSU में SBI led the team and उन्होंने वहां पे यस बैंक को बचाया। 31 मार्च 2019 जो भी उन्होंने नंबर्स डिक्लेयर किए थे उसके हिसाब से कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जो था बैंक का वो था around 16.5%। 16.5% was much better than the requirement of 12.5 to 13% of the capital adequacy ratio. बाद में 31 दिसंबर 2019 में ये सारे प्रॉब्लम्स हो गए बैंक के और फिर वहां पे पता चला कि कोई ना कोई किसी ना किसी को आके इस बैंक को बचाना पड़ेगा। सो 31 दिसंबर 2019 को बैंक ने जो नंबर्स डिक्लेयर किए थे वहां पे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो जो था वो 4.1% तक नीचे चला गया। मतलब टेक्निकली अगर देखा जाएगा, अगर कोई सेव करने नहीं आता बैंक को तो बैंक कंप्लीटली बैंकरप्ट हो गई थी और मतलब खत्म हो गया था बैंक का, because NPAs were more than the capital adequacy ratios. So it means कि वो पूरा का पूरा पैसा रिस्की हो गया था वहां पे।
और मतलब उनके पास जो रिजर्व्स होते हैं ओवरऑल बुक को बचाने के लिए वो रिजर्व्स यूज करना पड़ता है लास्ट में जाके, और फिर सारे एसेट्स वगैरह बेच के वो बैंक बंद करना पड़ता है। बट वहाँ पे एज अ मतलब कंट्री, मतलब जो हम बोलते हैं कि हम कैपिटलिस्ट कंट्री है, but I think there is a lot of communism which is required also at some point of time. तो वहाँ पे गवर्नमेंट ने पुश किया एसबीआई को, आरबीआई ने पुश किया एसबीआई को, और फिर वो पूरा का पूरा बैंकिंग इंडस्ट्री को ही उसमें उतारना पड़ा, because अगर ये इवेंट हो जाता बैंक्रप्सी का या फिर पूरे डिपॉजिट्स डूब जाते इन्वेस्टर्स के, तो I think ये बहुत खराब रिपल इफेक्ट कर सकता था ओवरऑल बैंकिंग इंडस्ट्री पे। तो वहां पे सबने रिस्पॉन्सिबल एक्शंस लिए और अपना अपनी तरफ से अपना अपना कैपिटल इन्फ्यूज किया, तो वहां पे वो कर तो दिया, तो उससे थोड़ा बहुत कैपिटल एडिक्वेसी का जो नंबर है वो बढ़ भी गया। तो currently the capital adequacy ratio is around 8.5%, but the requirement is still around 4.5% दूर है जो आरबीआई की रिक्वायरमेंट है, कितना कैपिटल लगना चाहिए। तो अभी ये कहाँ से करेंगे, तो इनको मार्केट में जाके ये पैसा रेज करना पड़ेगा। दो तरीके से हो सकता है, या तो वो डेट मार्केट में, कैपिटल मार्केट में जाके भी रेज कर सकते हैं, बट वहां पे nobody wants to lend to Yes Bank, that's what this current situation is coming out. तो फिर येस बैंक ने बोला कि भाई मुझे लॉन्ग टर्म कैपिटल चाहिए, तो मेरे पास इक्विटी शेयर कैपिटल लेना चाहिए। So what I will do, I am already a listed player. So अगर लिस्टेड नहीं होता तो आईपीओ आता, अगर लिस्टेड प्लेयर है तो फिर उसको बोलते हैं फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर, कि दूसरा पब्लिक ऑफर लेके आया, मतलब in a way follow on public offer लेके आया वो, इसीलिए उसे कहा जाता है FPO। तो येस बैंक ने FPO लाने का डिसाइड किया और अभी कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो यहाँ से बढ़ जाएगा होपफुली। अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है तो जब हम FPO के डिटेल्स बताएंगे आपको तो वहां पे वो आइडिया आ जाएगी आप लोगों को। तो ये अराउंड 15,000 करोड़ रुपए का FPO का इशू वो लेके आ रहे हैं, and that's how they are going to raise this capital adequacy ratio so that they will have that war chest ready कि अगर worst case scenario आता है, because COVID की situation कैसे develop हो रही है nobody knows that, तो वहां पे और ज्यादा additional provisions वगैरह करने पड़ेंगे। तो फिर अगर capital नहीं होगा company के पास तो problem हो सकता है, because already we are seeing कि company के जो एसेट्स है, जो लोन्स दिए हुए कंपनी ने, वहां पे एनपीए का number is a troublesome number. जब फाइनेंशियल सिचुएशन हम थर्ड पार्ट में इस वीडियो के डिस्कस करेंगे येस बैंक की, वहां पे आपको वो आइडिया आ जाएगा। सो अभी क्लियरली आरबीआई के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है उनको जस्टिफाई करने के लिए इनको अभी पैसा रेज करना पड़ेगा। आरबीआई ने सिर्फ येस बैंक को नहीं बोला है, सारे बैंक्स को बोला है कि आपकी वॉर चेस्ट रेडी होनी चाहिए, because we are going to see some tough times in our banking industry. जो मोरेटोरियम का पीरियड एंड हो जाएगा 6 मंथ्स का, जो अगस्त में हो जाएगा, we do not know बाद में वो एक्सटेंड होता है नहीं होता है, because no banker is in favour of that extending that moratorium, क्योंकि उनको हार्ड फैक्ट्स देखना है कि कितना प्रिपेयर्ड रहना है नहीं रहना है, वो सारी चीजें उनको क्लियर करनी है।
तो वहां पे ये मोरेटोरियम पीरियड जब एंड हो जाएगा, that time we will come to know कि सही में ये अंडर मोरेटोरियम जो लोन्स थे उसमें से एनपीएस कितने कन्वर्ट हो रहे हैं, और वो एनपीएस अगर कन्वर्ट होंगे तो वो एनपीएस में कन्वर्ट होने के बाद प्रोविजनिंग करनी पड़ेगी, और प्रोविजनिंग कहाँ से की जाती है, या तो आपके पास एक्स्ट्रा कैपिटल होना चाहिए या फिर आपका ऑपरेटिंग इनकम बहुत जबरदस्त होना चाहिए, वहां से आप वो प्रोविजनिंग कर सकते हो। सो दोनों साइड में इवन HDFC bank जैसा बैंक भी अच्छा खासा पैसा रेज कर रहा है यहाँ पे। So no bank is avoiding this particular situation. They are using these times to raise more and more capital so that अगर बहुत खराब टाइम सामने आता है तो they should be ready. So इसीलिए the first questions answer why do Yes Bank want to raise this money is to properly qualify for the RBI's rules and regulations of capital adequacy ratio, which are between 12.5 to 13% का वो level उनको reach करना है, and that's why they are raising this money. Now the second part of this video कि FPO के डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो कितना पैसा रेज करना चाहता है Yes Bank? Around 15,000 crore rupees raise करना चाहता है। फेस वैल्यू क्या है येस बैंक का? It is around 2 rupees per share. IPO का प्राइस क्या रखा है इन्होंने? Around 12 to 13 rupees, 12 to 13 rupees का प्राइस बैंड है, डिपेंडिंग ऑन कैसे अप्लाई होता है, लोग कैसे रिस्पॉन्स करते हैं उसके हिसाब से देखा जाएगा। Current market price at least as of today, जो मैं 14 जुलाई 2020 के हिसाब से बता रहा हूँ, हो सकता है आप जब वीडियो देख रहे होंगे तो प्राइस और ज्यादा चेंज हो चुकी होगी। सो ये अराउंड 20 रुपीज पे ट्रेड हो रहा है स्टॉक। सो 20 रुपीज के हिसाब से 12 से 13 रुपए का ये जो प्राइस बैंड है, मतलब ऑलमोस्ट 35 to 40% का discount on the current market price is offered. जब ये एक्चुअली इशू आया था तो वो प्राइस और ज्यादा ऊपर था, 23-24 रुपए तक था, तो बट जब हम वीडियो बना रहे तब का हमने डिस्काउंट आप लोगों को बताया है, तो आप देख लीजिएगा, आप जब ये वीडियो देख रहे हो तब क्या प्राइस चल रहा है। एम्प्लॉइज को इन्होंने एक डिस्काउंट दिया है, extra 1 rupee discount, means for employees the price band is between 11 rupees to 12 rupees. So overall 1000 shares का लॉट रहेगा ये। सो मैक्सिमम एक रिटेल इन्वेस्टर 15,000 शेयर्स का या फिर 15 लॉट्स को अप्लाई कर सकता है with around 1.95 lakh crore rupee, sorry 1.95 lakhs rupees, not crore, because बहुत सा बार करोड़ के नंबर्स ही सामने आ रहे हैं। सो यहाँ पे 15 तारीख को ये ओपन होगा FPO and 17 तारीख तक ये चलेगा। सो 3 दिन के लिए ये ओपन रहेगा। Will have to सी कैसे रिस्पॉन्स आता है यहाँ पे, बट हाई डिस्काउंट्स दिया है इसीलिए शायद ये सक्सेसफुल हो जाएगा। इवन SBI के साइड से भी अगर आप देखोगे तो अराउंड 1760 करोड़ रुपीस का extra additional provision apart from this IPO FPO they are doing to Yes Bank. कुछ कुछ गवर्नमेंट के साइड से भी पॉजिटिव चीज़ें डिपॉजिट्स बढ़ाने के लिए हो रही है, जैसे कि PMKS fund का अकाउंट्स यहाँ पे ओपन किए गए हैं, या फिर राजस्थान या फिर हरियाणा के गवर्नमेंट्स ने भी येस बैंक के साथ अकाउंट्स ओपन किए हुए हैं। Major reason because now everybody knows कि SBI वहाँ पे है and SBI is going to support. We do not know कि आने वाले समय में शायद मर्जिंग वगैरह की भी बातें हो सकती है, because growth is not happening with Yes Bank. तो अभी जब थर्ड पार्ट में हम इस कंपनी का करंट फाइनेंशियल सिचुएशन देखेंगे तो वहां पे आप लोगों को आइडिया आ जाएगा दोस्तों। सो 15,000 करोड़ रुपीस का ये एग्रीगेट टोटल FPO की साइज है। Let us सी कि कैसे इसको रिस्पॉन्स मिलता है दोस्तों। सो दोस्तों now the third part, current market या फिर current situation of this bank कैसा है ओवरऑल, कितना एलोकेशन है, लोन बुक की साइज क्या है, रिटेल या लाइबिलिटी फ्रेंचाइज की साइज क्या है, ये सारी चीजें आप लोगों के साथ इस पार्ट में हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे कुछ अलार्मिंग सिचुएशंस डेवलप हुई है। क्या अलार्मिंग सिचुएशंस है? बैंक कहाँ से पैसा कमाता है? बैंक पैसा कमाता है जो इन्होंने लोन्स दिए वहां से अच्छा खासा पैसा इंटरेस्ट के इनकम के तौर पे इनके पास आता है। तो वही बुक श्रिंक होती हुई नजर आ रही है। 31 मार्च 2019 को जो लोन बुक थी, एडवांसेस की बुक थी, वो थी 2.41 लाख करोड़ रुपीस। वहां से ये लोन बुक 1.71 लाख करोड़ रुपीस तक नीचे आई है दोस्तों। Now the another problem for the bank is their deposit book, तो वो भी ड्रास्टिकली डाउन हुई है। अगर एक साल में हम देखेंगे तो मोर देन 50% की बुक डाउन हुई है। 31 मार्च 2019 को जो डिपॉजिट की बुक थी बैंक की, वो थी 2.27 लाख करोड़ रुपीस। वहां से ये 1.05 लाख करोड़ रुपीस तक नीचे आई है within 1 year. So this shows कि जो डिपॉजिटर्स होते हैं उनका कॉन्फिडेंस कंप्लीटली शेकअप हो गया है इस बैंक के साथ। ऑलमोस्ट 1.22 लाख करोड़ रुपीस के डिपॉजिट्स कम हुए। Now comes the worst part. ये तो हमने एक साल का आपको बताया, बट एक क्वार्टर के अंदर लोन बुक जो थी वो 1.86 लाख करोड़ रुपीस से 1.71 लाख करोड़ रुपीस तक आई थी। तो वहां पे भी अराउंड 15,000 करोड़ से लोन बुक कम हुई है। But the worst part is इनकी जो डिपॉजिट बुक है वो 1.65 लाख करोड़ रुपीस से घट के 1.05 लाख करोड़ रुपीस हुई है। So within one quarter 60,000 crore rupees के डिपॉजिट्स कम हुए हैं। We do not know कि 30 जून के क्या डिटेल्स होंगे, उनकी डिपॉजिट बुक क्या होगी, because वो डिटेल्स अभी तक हमारे पास तो सामने नहीं आए हैं। So that is a worrisome sign. तो अगर advances loans loan book divided by अगर आप डिपॉजिट बुक देखते हो तो ये रेशियो 160% का है, which is not at all healthy. Normally ये नजदीकी होना चाहिए, या तो फिर हम ये बोलेंगे कि आप बैंक के पास डिपॉजिट्स ज्यादा होने चाहिए और लोन्स कम होने चाहिए। That's when their total capital adequacy का जो सिचुएशन है वो काफी स्ट्रांग होता है। तो ये चीज यहाँ पे नजर नहीं आ रही है। The worst part is about the CASA book also. वो पर्टिकुलर बुक अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ा फॉल यहाँ पे कासा बुक में होता हुआ नजर आया है, from 75,000 crore rupees to 28,000 crore rupees within 1 year. और अगर सिर्फ और सिर्फ एक क्वार्टर का हम बात करते हैं, from 53,000 crore rupees to 28,000 crore rupees का कासा बुक इनका एज ऑफ 31 मार्च 2020 का है। We do not know कि ये जून के नंबर्स क्या है, but we are not very hopeful also कि वो बहुत बढ़िया हो सकते हैं। नाउ हम लोन बुक की तरफ जाते हैं और वहां पे भी कुछ अलार्मिंग सिचुएशंस डेवलप हुई है। इनकी जो टोटल लोन बुक है which is around 1.71 lakh crore rupees, जिसमें से कॉर्पोरेट बैंकिंग जो है वो 56% की है। नॉर्मली हम हमेशा सजेस्ट करते थे जहां जहां पे कॉर्पोरेट बैंकिंग का एलोकेशन मोर देन 50% होता है, that is a troublesome sector for that particular bank. So ये 56% का है एंड it's not that कि ये जो कॉर्पोरेट लेंडिंग हुई है ये रिस्की नहीं है। 93% of the total loan book which Yes Bank has, यही रिस्की मानी जाती है। नॉर्मली सारे बैंक्स के रिस्कियर होते हैं, मतलब जहां पे भी रेटिंग्स AAA से नीचे हो जाती है तो रिस्क कंपोनेंट आ जाता है। बट एक्सिस बैंक जैसे बैंक में जहां पे 50-60% या ICICI bank जहां पे 50-60% की रिस्की एसेट बुक होती है, रिस्की मतलब वहां डूबने वाली है ऐसा नहीं, but little more risky compare to the secured lending जो होती है, थोड़े ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट वहां पे होते हैं। तो ये यहाँ पे इनके पास 93% of that particular book is little risky. So 56% of the corporate banking book है इनके पास। Then retail banking यानी कि छोटे छोटे जो लोन्स दिए, रिटेल लोन्स दिए, वो 24% के, which is very worrisome sign. ये बहुत कम है, ये नॉर्मली ज्यादा होनी चाहिए। अगर IDFC first bank के साथ हम देखेंगे तो this is the book the company is trying to grow. So let us see वो कितना कर पाता है IDFC, but they are making a conscious effort to increase their retail loan book. Now, the other problem of Yes Bank is their MSME book, that is micro, small, medium enterprises book. ये अगर टोटल बुक देखी जाएगी तो वो है 21% की। ये भी बहुत ज़्यादा डिफॉल्ट्स के लिए मतलब प्रोन है। In maximum of these loans are under moratorium. तो यहाँ पे एक NPA का प्रेशर बैंक पे बिल्ड होता हुआ नजर आ सकता है दोस्तों। तो इसीलिए ओवरऑल अगर फाइनेंशियल पोजीशन देखोगे तो थोड़ी सी ट्रबलसम सिचुएशन हमें नजर आती है। अगर ग्रॉस NPA और नेट NPA के नंबर्स हम आपको बताएंगे, सो ग्रॉस NPA के नंबर्स है around 16.8% and net NPA is around 5.04% and that too we do not know What kind of impact this COVID-19 situation is going to have on the bank, because still there are a lot of loans which are under moratorium. तो ये moratorium का period जब end हो जाएगा then we will come to know कि actual impact bank पे कितना होगा because of the COVID-19 situation. So this particular situation of finances is not looking that good. Now we'll go to the fourth part, that is conclusion, what an investor or what a trader should do with this FPO. Now in fourth part friends, कि हम यहाँ पे conclude करना चाहेंगे कि क्या actually इस particular FPO में आप लोगों ने करना चाहिए। तो वहां पे एक स्टेटमेंट के साथ शुरू करते हैं। अगर आप कहीं पे भी Invesment कर रहे हो, किसी भी इक्विटी एसेट क्लास में इन्वेस्ट कर रहे हो, फिर वो स्टॉक्स हो या म्यूचुअल फंड्स हो, आपके दिमाग में अगर एक बार ऐसा आ जाता है कि भाई मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में इसलिए इन्वेस्ट कर रहा हूं क्योंकि इसमें इस बहुत लॉस हो गया है मेरा, और अभी ये लॉस कवर करने के लिए मैं एवरेज कर दूंगा एंड जैसे ही मेरा ब्रेक इवन आ जाएगा I will get out of this particular stock. ये अगर थॉट प्रोसेस में आप लोग Invesment कर रहे हो तो then you are in a wrong stock. आप कंप्लीटली आपके रिस्क प्रोफाइल से ये अलग Invesment कर चुके हैं and you should avoid these things. This is an indication for you. There is no point of investment at least into equity asset class when you are thinking about only break even of your capital. That is not at all a right choice for you. तो इसीलिए if you are an investor long term के लिए अगर आपको लग रहा है तो then completely अलग थॉट प्रोसेस होना चाहिए आपका कि कंपनी में अर्निंग्स की विजिबिलिटी कैसी है, अर्निंग्स की ग्रोथ की विजिबिलिटी कैसी है, longevity of the that particular earning कैसी है, ये सारी चीजें आप लोगों ने देखनी चाहिए रादर देन मैंने इतना प्रिंसिपल डाला है और इतना वहां पे निकालना है। सो इसीलिए इन्वेस्टर्स, अगर आप खुद को इन्वेस्टर मानते हो तो this is not an FPO for you. Now will come to the second part which is अगर आप ट्रेडर हो, अपॉर्चुनिस्ट हो, तो शायद यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी बनती हुई नजर आ सकती है। 20 रुपए का अभी स्टॉक का प्राइस है, 12 रुपए 13 रुपए पे स्टॉक ऑफर किया गया है फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर में। So chances are there, downside risk protected है, बट यहाँ पे आपको एक लिस्टिंग गेन जब भी ये हो जाएगा, FPO close हो जाएगा, आपको एलोकेट हो जाएंगे और स्टॉक प्राइस अगर थोड़ी बहुत ऊपर रह जाती है तो I think you will have very good listing gains. Listing in the sense कि जब ये FPO close हो जाएगा और प्राइस अगर ऊपर रह जाती है वहां पे, which chances are there. But as an investment point of view, we will never suggest. As a trading point of view, you may get an opportunity for investor investment या फिर trading, not for investment. So investors ने इससे दूर रहना चाहिए. That's what we feel. We do not feel कि Yes Bank एक आपके core portfolio का part होना चाहिए. So वो investor का suggestion है. Trader का suggestion, I think अगर आपको लगता है कि risk to reward ratio में it is favoring more towards reward rather than risk, तो you can take a chance. But फिर भी दोनों चीजें, it's not a plain and simple advice. आपके एडवाइजर को पूछ के ही आपने वो डिसीजन लेना चाहिए। As an investor, because I am an investor, I am not a trader, I am not going to apply for this FPO. That's the disclaimer I would like to give it to all of you. So हम आशा करते हैं दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों हमने एक नया फीचर लॉन्च किया हमारी वेबसाइट पे, एंड that is स्टॉकोमीटर। तो ये स्टॉकोमीटर को अगर आपने अभी तक एक्सपीरियंस नहीं किया है तो ज़रूर हमारी वेबसाइट investyadnya.in को विजिट कीजिए। वहां पे जो हमारे स्टॉक वीडियो सब्सक्राइबर्स है तो उनके लिए स्पेसिफिकली स्टॉकोमीटर प्लस का एक साइन है, तो आप लोग वहां से हमारे वीडियोस एक्सेस कर सकते हो। हमने जो स्टॉक्स को रेटिंग्स दी है, जो स्टॉक्स हमें अच्छे लगते हैं उनको रेटिंग्स भी वहां पे दी हुई है, तो वो रेटिंग्स को भी एक्सेस आप लोगों को मिलेगा। जब भी उस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में हम कोई भी आर्टिकल लिखते हैं या फिर कोई भी वीडियो लिखते हैं या फिर कोई भी छोटा सा Blog लिखते हैं तो आपको वहां पे उसका एक्सेस मिल जाएगा as a Stockometer plus subscriber. तो जरूर इस चीज का लाभ उठाइएगा दोस्तों। स्टे होम ये कूपन कोड यूज करके you can take advantage of 10 to 25% of discount on our all research products, even our जो हमारे एडवाइजरी के प्रोडक्ट्स है like gold advisory plan and portfolio restructuring plan, उसका भी आप एडवांटेज ले सकते हो दोस्तों with the coupon code of stay home. हम आशा करेंगे कि ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे वीडियोस के लिए हमारा चैनल देखते रहिए और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। जय हिंद।